अचानकमार टाइगर रिजर्व के अंतर्गत कार्यरत दैनिक श्रमिक पैदल गार्ड, वायरलेस ऑपरेटर एवं बाकी सभी दैनिक वेतन भोगी कर्मचारियों को काफी समय से वेतन का भुगतान नहीं किया गया है। छत्तीसगढ़ वन विभाग में कार्यरत अचानकमार टाइगर रिजर्व के दैनिक वेतन भोगी कर्मचारियों के घर चूल्हा जलाना मुश्किल हो रहा है, क्योंकि दैनिक वेतन भोगियों को नियमित वेतन नहीं मिल रहा है। इससे उनको आर्थिक संकट से गुजरना पड़ रहा है। सबसे ज्यादा प्रभावित अचानकमारा व टाइगर रिजर्व के कर्मचारी शामिल हैं। इन कर्मचारियों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। अचानकमारा टाइगर रिजर्व में दैनिक वेतन भोगियों को जंगल में दिन रात काम करने वाले कर्मचारियों को छह माह से वेतन नहीं मिला है। वेतन न मिलने से कर्मचारियों का घर चलाना मुश्किल हो गया है। सुरेश कुमार चेचाम, जिला अध्यक्ष दैनिक वेतन भोगी संघ का कहना है कि अचानकमार टाइगर रिजर्व अंतर्गत कार्यरत दैनिक वेतन भोगियों का वेतन छह माह से वेतन नहीं मिला है और लंबित वेतन भुगतान के संबंध में उप संचालक मुख्यमंत्री संरक्षण वन मंत्री के समक्ष ज्ञापन सौंपा गया, किंतु अभी तक हमारी मांगों को पूरा नहीं किया गया, जिससे अनेक कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है। संबंधित कार्यालय में उपस्थित होकर काम को प्रभावित किया जाएगा। विरोध प्रदर्शन में उपस्थित सुरेश कुमार चेचाम, जिलाध्यक्ष MUNGELI, संजीव राठौर, हितेश त्रिपाठी, पोषण एवं अन्य साथीगण मौजूद रहे।
बताएँगे सर किस योजना अंतर्गत आप लोगों ने ये कार्यक्रम का संचालन किया है?
आज अचानकमार टाइगर रिजर्व के जितने भी दैनिक वेतन भोगी कर्मचारी हैं, उनके लंबित वेतन भुगतान को लेकर आज प्रथम चरण में उप संचालक कार्यालय से लेकर जितने भी रेंज कार्यालय है वहाँ के कर्मचारियों द्वारा आज काम बंद करके आंदोलन प्रारंभ किए हैं। अगर शीघ्र दो तीन दिन के दिवस के अंदर अगर तुरंत भुगतान नहीं होता है, पूरे अचानकमार टाइगर रिजर्व जो फील्ड के कर्मचारी, पैदल गार्ड, बेरियल गार्ड जो हैं, ऐसे कर्मचारी 20 जनवरी से अनिश्चितकालीन आंदोलन में बैठेंगे और तब तक बैठेंगे जब तक इनका लंबित वेतन भुगतान नहीं हो जाता। मैं आपके माध्यम से प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री और संवेदनशील मुख्यमंत्री को निवेदन करना चाहूँगा। हम लोग आवेदन निवेदन इतने बार हो चुका है, एक विभागीय अधिकारी से वन सचिव तक और एक विधायक सांसद से लेकर वन मंत्री और माननीय मुख्यमंत्री तक भी मिलकर हम लोग निवेदन किए हैं, लेकिन हमारे निवेदन को अस्वीकार करते हुए अभी तक हमारे पक्ष में कोई भी निर्णय न तो विभागीय अधिकारी द्वारा लिया गया है, न सरकार के द्वारा लिया गया है। मैं निवेदन कर रहा हूँ, अति शीघ्र हमारा लंबित वेतन भुगतान प्रदाय करे, नहीं करने की अवस्था में हम कोरोना नियम का पालन अभी कर रहे हैं। ऐसा स्थिति अगर आएगा, अगर लंबा लड़ाई लड़ना पड़ेगा, तो मैं आपके माध्यम से निवेदन करूंगा कि राज्यपाल को हम इच्छा मृत्यु का आवेदन भी देंगे, क्योंकि कोरोना का लॉकडाउन है, हम उसके नियम बंधे हुए हैं। हम हड़ताल सड़क में नहीं करके हम एक जगह बैठ के कोरोना नियमों का पालन कर, कर, कर रहे हैं। अगर हमको बाध्य किया जाएगा विभाग द्वारा, सरकार के द्वारा, तो आगामी हम जितने भी पदाधिकारी हैं हम बैठ के निर्णय लेंगे और जंगी प्रदर्शन करने का भी हम लोग योजना बनाएंगे।
सर बताएँगे आज यहाँ पे आप लोगों ने किस कारण से हड़ताल का आयोजन किया है?
अचानकमार टाइगर रिजर्व अंतर्गत कार्यरत दैनिक वेतन भोगियों का विगत छः माह से जो है वेतन भुगतान नहीं मिला है और लंबित वेतन भुगतान के संबंध में उप संचालक महोदय, मुख्य वन संरक्षक महोदय एवं प्रधान मुख्य वन संरक्षक महोदय को भी ज्ञापन सौंपा गया और माननीय वन मंत्री महोदय के समक्ष भी मतलब जा कर के ज्ञापन सौंपा गया। किंतु आज पर्यंत तक लंबित वेतन भुगतान का भुगतान नहीं मिला है और न ही इस पर जो है विभाग के अधिकारियों द्वारा कोई भी किसी भी प्रकार की कोई पहल किया गया है।
कितने समय से आप लोगों ने ज्ञापन दिया हुआ है?
विगत दो माह पूर्व भी दिए थे और बीच बीच में हम लोग देते रहे। फिर भी मतलब उनके द्वारा किसी भी प्रकार का कोई आश्वासन हमको नहीं दिया गया है और न ही भुगतान किया गया है।
भुगतान आगे इस कार्यक्रम के बाद न होने पर आप लोगों की आगे क्या कार्रवाई रहेगी?
अब वर्तमान में तो कोरोना का प्रभाव है तो ज़्यादा तो हम लोग व्यापक स्तर पे अपना वो नहीं कर सकते, इसलिए संबंधित कार्यालय में ही उपस्थित रहकर काम को प्रभावित करने की योजना है।